हेलो दोस्तों मैं सोरम बली का आप सभी का टोपी की स्टेड़े में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज रीजिनिंग की वीडियो में आप देखने वाले रीजिनिंग के टोप 10 एक्सपेक्टिड गोशन्स जो कि आपके सभी एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट रहने वाले हैं तो प्लीज इस वीडियो को पूरा एंट तक देखिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ में सेयर करिएगा और जो दोस्त अब तक चैनल साथ में नहीं जुड़े है तो नीचे रैडिकन का बटन दबा करके बैल ऐकन को जुरूर उनकर लिजिएगा ताकि आपके पास आगे वीडियो को और मैं आसा करता हूँ कि आप वीडियो को पूरा देखेंगे और वीडियो को लाइक पी चुरूर करेंगे तो यहाँ पे पहला कोश्यन आपका कथन निसकर से तो इसमें सबसे पहले हम देखेंगे एक छोटा सा वेंड डियाग्राम बना के उसके बाद देखे बन गई सभी के सभी पत्थर पानी है ठीक है न चलिए next line में में बोला गया है कि कुछ पानी साफ है तो कुछ पानी साफ है वाली कंडिशन कुण सी होगी जब आप पानी में को हलका सा ये cut लगा के वेंडागराम बना देंगे तो ये वाली कंडिशन होगी नहीं इसको थोड़ा ध्यान से देखेगा निसकर्स में दिया गया है सबसे पहला कुछ पत्थर साफ है और दूसरे दोनों को पढ़ लेते साथ में कुछ पत्थर साफ है और कुछ पत्थर साफ नहीं है तो condition दोनों की दोनों दे दी गई है और जबकि पत्थर और साफ के बी बने वाले निजकर्स में बता emphasizes कि ठार है और दूसरें बता है तो सब्सक्राइलिक रेले को is first ? यहां से हां लाट होसा का का है या तो निसकर्स one या फिर निसकर्स second यूँकि यहाँ पे दोनों ही condition clear कर दी गई है, कुछ पत्थर हो सकते हैं और कुछ पत्थर साब नहीं है, तो यह वाली condition में तो आपका second वाला right हो जाएगा ऐसा करता हूँ कि आपको समझ में आगा, पहले भी मैंने person आकरती में क्या करते रखा है, देख लेते हैं आपको सबसे पहले relation find out करना पड़ेगा, कि इनके बीच में relation क्या चल रहा है, अगर आप यहाँ पे देखे यह जो arrow का chin है, आपका यह direction में जा रहा है, फिर यह direction में यह direction में, यह direction में, तो इसका मतलब यह क्या चल रहा है, वह 90 degree तो नहीं गुम रहा है, यह 45 degree गुम रहा है हर बार, ठीक है, यह यहाँ पे था, इसको 45 गुमा देंगे, तो यह यहाँ पे आ जाएगा फिर 45 नीचे नीचे को चल जाएगे, ठीक है, फिर 45 गुमाएगे, तो इस direction में, अबकी बार, अगर हम इसको 45 इस direction में गुमाएगे, तो यह क्या हो जाएगा, इस direction में आ जाएगा, तो आपको एक ऐसा उत्तरा करती देखनी है, जिसका जो direction है, वो इस direction में जा रही हो, इस arrow की, तो यह वाला तो बिल्कुल wrong हो जाएगा, इसमें तो आपका arrow ही नहीं सोग हो रहा है, और यह बिल्कुल भी नहीं हो सकता, तो obviously बात है, आपका option B right answer हो जाएगा, ठीक है भई, तो option B is the right answer, तो आशा करते हूँ कि यह question भी आपको समझवा आ गया जाता, एक और option, तो आप confused हो सकते थे कि यह इस direction में होगा, या इस direction में होगा, तो आपको यहाँ पर इसके लिए तो यह relation find out करना पड़ेगा कि relation किस direction में चल रहा है, और उसके बाद आपको option से भी check करना होगा, ठीक है, चलिए, next question पर चलते है, next आपका question है, दिएगे person में person वाचक चिन के स्थान पर कौन सी आकरती आएगी, यहाँ पर person आकरती आपको दी गई है, यह सबी, ठीक है, इसमें उत्तर आकरती बताने है, बिल्कुल सेम उपर जैसा question है, बस इसमें थोड़ा सा अलग चीज हो गई है, इसमें आपकी बार भुजा बढ़ रही है, ठीक है ना, यानि कि यहाँ पर अगर देखू मैं इस वाले में तो चार भुजा है, चार भुजा, एक, दो, तीन, चार, हर बार दो भुजा बढ़ रही है, यहाँ पर कितनी हो जाएगी, एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, यहाँ पर चार थी, यहाँ पर छे हो गई, तो नेक्स्ट में कितनी होगी, आठ होगी, एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आ यह आपका राइट आंसर हो जागा है आपके एक बर काउंट भी कर लेते हैं वाइन टू थी फोर फाइब सिक्स सेवन एट नाइन टैन लेवन ट्वेल तो आपके बारा हो गए है लेवन घंट ङरो नाइन टू भी करते हूं कि आपके समझ में आया होगा तो इस तरीके कई कोशन्स से आपके एक्जाम में देखना को मिलते हैं ठीक है पस्चिम आपका ये वाला होता है ठीक है तो पस्चिम डारेक्शन में जाएगा इस डारेक्शन में 8 किलोमेटर हमने उसको चला दिया नेक्स लाइन में बोला जा रहा है और फिर बाएं मुड़ता है और 6 किलोमेटर तक जाता है उसके बाद वो बाए मुड़ जाता है यानि कि left side में मुड़ता है और left side में मुड़ने के बाद में 6 km चलता है तो यहां तक वो आ चुका है इसके बाद क्या पूछ गया question में वो देख लेता है अपने अरमिक sorry अरमिक बिंदू से राउल अब किस दिसा में तदा कितनी दूरी पर है तो यहां पे आपको क्या करना है किस दिसा में और कितनी दूरी पर है सबसे पहले आप दूरी निकाल लीजे उसके बाद दिसा तो पता चली जाएगी क्योंकि दिसा में आपको क्या करना है यहाँ पर मानना है यह middle आपको जहां से चला था इस तरीके से तो यह वाली उसकी दिशा हो जाएगी तो यह वाली कौन सी दिशा होती है दक्षिन पस्चिन ठीक है तो यहाँ पर आपको क्या करना है यह वाला distance आपको निकाल लिए तो इस distance को निकालने के लिए क्या करेंगे यह क्या बन गया, एक का आपका triangle बन गया, 90 degree का तो इसमें आपको क्या करना है Pythagoras लगा देनी है, यानि कि A, B का square A, O का square, किसके equal होगा A, B, O के square के ठीक है, तो आप इस तरीके से इन का square करेंगे, कितना है 8 और 6 का square करेंगे, ठीक है, root 8 का square plus 6 का square करेंगे, तो कितना हो जगा जबागा, 64 और 36, यानि कि 100 का आपका root हो जाएगा, सोरी, तो यह 100 का root कितना होता है, बनि, 10 का हो जाएगा, तो इसकी distance जो निकल गा, यह कितनी ही है 10 आ गही निकल के 10 किलोमेटः यही आपका right answer हो जाएगा तो यह क्या हो जगत दक्सिन पस्चिम की ओल राउल अब दिसा में है और यह 10 किलोमेटर की दूरी पर है तो यह आपका right answer कुन सो हो जाएगा देख लिए इन में से दक्सिन पस्चिम याईडि की option D 48 75 108 108 नेक्स्ट आपको बताना है तो इसमें आप relation find out करी अच्छा कोशन है ठीक है ट्राइ करके देखिए इसको ट्राइ करके देखिए छटे कोशन का रहेगा तो आसे करता हूं कि आपने वीडियो को पोज करके एक बड़ ट्राइ कर लिए होगा मैं आपको बता देता हूं कै कैसे करना है देखिए यहाँ पर क्या चल रहा है अगर मैं बात करूं तो कोई भी constant नमबर इसमें एड़ नहीं हो रहा है इसमें क्या हो रहा है कि 9 हमने प्लस किया next वाल है 15 तो ऐसे समझ में नहीं आएगा कि क्या चल रहा है फिर next प्लस करके देखा तो 21 क्योंकि स्रीज ज Nothee Increase नहीं हो रही है तो इसका मतलब 9 plus हो फिर फिर फ्टेइन प्लस हो यहाँ तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सी चीज प्लस करनी है और कितनी उसमें प्लस करनी है 20-70 27 में मैंने 6 प्लस किया तो कितना होगा 33 35 33 प्लस करेंगे तो 108 अब फिर 33 में प्लस करेंगे 6 तो कितना होगा 39 तो 108 प्लस करेंगे 147 तो 147 राइट आंथर हो जाएगा तो इस तरीके की सिरीज तो बहुत ज्यादा पुछी जानने लगे में तो आशिय करता हूँ कि आपको तो इस तरीके की सीरीज समझ में आगे होगी अगर यह कोशन समझ मतलब पूछे जाते हैं आपके एक्जाम में तो आप इसको डेफिनेटली कर लेंगे और ज्यान रखेगा यह नंबर बिल्कुल यह नहीं कि आपे फिक्स हैं मतलब बहुत सारे अलग-अलग सीरीज बन सकती ह तो यह सब़ी चीज आपको पता हैं तो अलग-अलग सीरीज की प्रेक्टिस करते रहा है इस टाइब की कोई नए कोई सीरीज आपके एक्जाम में देखने को मिल जाएगी नेक्स्त पर चलते है नेक्स्त आपका कोशन है यह इसको भी ट्राइ करके देखिए यह सिम्पल है इसंपल इसलिए क्योंकि आपको सीदा सीदा लेजर आ रहा होगा यह स्क्वार चैनल क्ये उसक्वैर हो जाएगा अब यहाँ पर आपने देखा यह पहले 7 का था फिर 11 का है फिर 13 का है फिर 17 का है इसका मतलब next आपका 19 का होगा ठीक है ना तो 19 का square कितना हो जाएगा आपका 361 सभी को पता होगा तो यही आपका right answer हो जाएगा ठीक है तो 361 यानि की option A is the right answer ठीक है आसा करता हूँ कि आपको सौंज में आगे होगा अब यह वाले स्री जोती है मैंने पहले भी बता है इसमें कैसे करना है आपको इनको सबसे पहले count कर लेते हैं ठीक है तो हम इसको 4-4 में तोड़ लेते हैं क्योंकि जादर तर जो probability बनती है आपकी 12 में और 16 में ठीक है 20 में यह आपकी 4-4 की बनती है फिर 2-2-4 यहाँ पे 4 बन जाएगे यह next आपके 4 बन जाएगे तो यहाँ पर आगर आप देख रहे होंगे last में CC है यहाँ पर भी CC है और य next में क्या जाएगा A B आ जाएगा CC यहाँ पर A सबसे पहले में आ जाएगा यानि कि B ठीक है C B A तो यह आपका कुछ बन जाएगा तो B C B A B C B A कौन सर रहेगा आपका B C B A यानि कि option B right answer हो जाएगा तो इस तरीकी से आप इन सीरीज को कर सकते हैं एक बार इस सीरीज को बताएंगे ठीक है इसका यह question number 6 7 यह question number 8 है ठीक है तो 8 का आप सभी right answer comment box में बताएंगे इसलिए मैंने question extra रखा था कि आप इसको try भी करें साथ साथ में ठीक है चलिए next question पर चलते हैं देखे next आपका question number 9 है और यह क्या है एनलोगी वाले question है तो इसमें आपको सबसे पहला question 9 वाले का answer देना है यहाँ पर 24 36 next आपका question mark और यहाँ पर बताना है question mark की जगे आपका क्या आएगा तो अगर मैं इसकी बात करूँ तो यहाँ पर क्या चलता है 24 into 3 divided by 2 यह 36 आजाएगा ठीक है तो 24 की multiply हमने 2 में की तो यह कितना आगे आपका 72 divided 2 से किया तो आपका कितना आगा 36 तो इसका मतलब यहाँ पर आ रहा है अब यहाँ पर इसी कौम करें तो यहाँ पर हम किस्म एक्स मल्टिपलाइट टू डिवाइड बाइड बाइड सोरी 3 डिवाइड बाइड टू यहाँ पर कौन सी संख्या रखे कि 72 बन जाए तो अगर मैं आपर 48 रख दू तो 48 सीरी जा कितना होता है 144 होता है ठीक है 144 को 2 से डिवाइड करेंगे तो कितना होatay 72 तो यह ही आपका राइट आंसर हो जाएगा यांण कि हाँ पर आएगा 144 राइट अंसर हो जाएगा आप मतलब रखेंगे नहीं मतलब नयालय में रहते है ठीक है तो यहाँ पे क्या जाएगा नयालय आजाएगा छेत्र अस्पताल का रियल नहीं और यह कील से questions होते हैं और यह सारे पहले आचुके हैं आपका यह RPF में आ चुके हैं, कुछ Group D में अभी रिसेंटली पूछे जा चुके हैं नेक्स्ट आपका ये है, इस तरीकी के भी कोशन आता है, रेबीज, कुत्ता, इबोला नेक्स्ट आपको बताना है, तो अगर मैं इसकी बात करूँ तो रेबीज, आपका कुत्ते के काटने से एक रोग होता है, तो इबोला किस से फैलता है, इबोला होता है आपका चमगादर से, अभी आपने बहुत आया था है निउस्पेपर में भी, तो आपको ये चीजे भी थोड़ा सा पता होनी चीए, तो इबोला आपका चमगादर से फैलता है तो यही आपका option D right answer हो जाएगा तो इस प्रकार के बहुत सारे questions आपके exam में daily जो चल रहे हैं उनमें पुछे जा रहे हैं और आगे भी repeat हो सकते हैं तो यह practice videos हैं इनको देखते रहे हैं लगतार हर एक वीडियो को share भी करिया लाइक भी करते रहे हैं और इन सभी के आप PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं कहां से topic study के telegram channel से बस आपको सर्च कर रहा होगा वहाँ पे topic study आप नीचे link दिया गया है वहाँ से आप link पे click करके भी direct join हो सकते हैं तो बहुत सारी already PDF आपे पढ़ी है तो उनको download करिए देखिए और अपने से वीडियोस्तों को share करिए और बस अच्छे से पढ़ाई करते रहे हैं ठीक है वीडियो को like share करते रहे हैं वीडियो को देखे लिए बहुत बहुत धिने आपका दिन सुभू